नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ नलिनी सिंह पालीवाल। पिछले कुछ दिनों से Uttar Pradesh में आयकर विभाग की छापेमारी से हड़कंप मचा हुआ है। एक के बाद एक काले धन के कुबेर रडार पर आ रहे हैं। खासकर कि इन सभी लोगों के संबंध कहीं ना कहीं Akhilesh Yadav और सपा से जुड़े दिखाई दे रहे हैं। इसी बीच अखिलेश के करीबी कहे जाने वाले इत्र कारोबारी पीयूष जैन के ठिकानों से टीम को 2000 के इतने नोट मिले हैं कि अफसरों के भी होश उड़ गए हैं। आयकर विभाग की टीम ने क्या कुछ खुलासा किया है, देखिए इस रिपोर्ट में। अखिलेश के करीबी कहे जाने वाले इत्र कारोबारी पीयूष जैन के ठिकानों से लगातार नोटों का जखीरा बरामद किया जा रहा है। आयकर विभाग और जीएसटी के छापे में दो दो हजार के इतने नोट मिले हैं कि अफसरों के भी होश उड़ गए हैं। असल में पीयूष जैन के घर में रुपयों और सोने चांदी का जखीरा मिला है। बताया जा रहा है कि 2000 के 33,560 नए नोट मिले हैं, जबकि तीन साल पहले नोट छपने बंद हो गए थे। पीयूष जैन के घर से करीब एक करोड़ रुपए की संपत्ति मिली थी। इसमें नोट के साथ साथ कई किलो सोना और चांदी भी मौजूद था। आयकर विभाग ये पता लगाने की कोशिश कर रहा है कि थोक में बंडल किस बैंक से जारी किए गए थे, क्योंकि बैंकों की बगैर मिली भगत से इतनी बड़ी राशि नहीं निकाली जा सकती है। फिलहाल जीएसटी को पीयूष जैन के Kanpur के आनंदपुरी स्थित मकान से 177.45 करोड़ रुपए और कन्नौज के पुश्तैनी मकान से 19 करोड़ रुपए मिले थे। और अब जांच एजेंसियां इतनी बड़ी रकम नकद मिलने के बाद इसकी जांच कर रही हैं। वहीं कहा जा रहा है कि आयकर विभाग बंडलों पर चिन्हित श्रृंखला की भी जांच करेगी और ये भी जांच करेगी कि ये पैसा किन शहरों से उसके पास पहुंचा। उधर इत्र कारोबारी पीयूष जैन के कन्नौज के घर से छापे के दौरान मिले विदेशी सोने की जांच कर रही डीआरआई उससे जेल में पूछताछ करना चाहती है। इस संबंध में अदालत की अनुमति के लिए एक प्रार्थना पत्र दिया है, जिस पर सोमवार को सुनवाई होगी। महानिर्देशालय जीएसटी इंटेलिजेंस की टीम ने इत्र कारोबारी पीयूष जैन के Kanpur और कन्नौज के ठिकानों पर छापा मारा था। इस दौरान करोड़ों की नकदी के साथ 23 किलो सोने की सिल्लियां बरामद हुई थी। इसमें एक एक किलो की 12 सिल्लियों पर विदेशी मोहर लगी थी, जिसकी जांच डीआरआई कर रही है। ईंटें कहां से आईं, इसकी जानकारी के लिए डीआरआई जेल में बंद पीयूष जैन से पूछताछ करना चाहती है।
तो काले धन के कुबेर पीयूष जैन के त्रिलोक से एक के बाद एक खुलासे हो रहे हैं और जांच एजेंसियां लगातार शिकंजा कस रही हैं। कुछ नेताओं की सांसें भी थमी हुई हैं कि कहीं इस मामले में उनका नाम उजागर ना हो जाए। अब देखना ये होगा कि आने वाले दिनों में आयकर विभाग की टीम क्या कुछ खुलासे करती है। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में बस इतना ही। देखते रहिए capital TV Uttar Pradesh. धन्यवाद।